पुरक वाचन पाठ पाँच सेवा मुर्ती परिक्षित लाल मजमुदार 12 दोस्तों हवे आपने लेखक ना जीवन विशे परिचय मिला विए सेवा मुर्ती परिक्षित लाल मजमुदार ए जीवन चरित्र पर आधारीत पाठ छे जना लेखक छे श्री हरिश जेठा भाई मंगलम तेमनो जन्म पंदरमी फेबरुवारी 1922 रोज महसाना जिल्लाना विजापूर तालुकाना फलू गाम्मा थयो हतो लेखक श्री हरिश मंगलम हाल अधिक कलेक्टर तरीके सेवा आपी निम्रूत थाया छे तेमने कवीता, नवलकथा, वार्तासंग्र, विवेचन, संपादन, वगेरे क्षित्रे नोधपात्र प्रदान कर्यू छे तेमने तीराड, चौकी, अने अगन जाड, जेवी जानीती नवलकथाओ, तथा तलप नामे वार्तासंग्रह पण लख्यो छे तेमने मुल्य निष्ट अने जिवन उप्योगी साहित्यनू संपादन पण कर्यू छे तेमनो साहित्यक्षेत्रे गणू नोंदपात्र प्रदान रह्यू होवा थी तेमने साहित्यना विवीद पारी तोशीको पण मल्या छे तेमने गुजरात सरकार तरफ थी संतश्री कबिर्दलित साहित्य अवाड पण एनायत थयो छे बार दोस्तो सेवा मुर्ती परिक्षित लाल मजमुदार ए पाठ मां लेखके सेवा मुर्ती अने अधना आदमी इवा परिक्षित लाल मजमुदार नो जिवन चरित्र रजु कर्यू छे बार दोस्तो हवे आपने पाठ में समझ ये सेवा मुर्ती परिक्षित लालनो जन्म आठ में जानिवारी ओग्णी सो एकना रोज भावनगर जिल्लाना पाली ताना गाम्मा थायो हतो तमना पीता लल्लु भाई देशी राज्यमा शीरस्ते दार हता त्योग नातिये कायस्त ब्राम्मन हता परिक्षित लाल नाना हता त्यार्थी ज तेमना मा बीजाने मदद रुप थवानो गुण बिक्सियो हतो पाली ताना मा पचात वर्गना लोकोंने पोस्ट ओफिस मा थी पोस्ट काड़ लावी लखी आपता आ गुण एमने मृत्यो सुधी जार्वी राख्यो तेमनी इच्छा भणी ने डॉक्टर थवानी हती तेवों होशियार विद्यार्थी हता मैट्रिक्मा सारा मार्क्स हता जेथी मुंबई मा गोकरदास तेजपाल बॉर्डिंग मा प्रवेश मड़ो हतो आ बॉर्डिंग मा फस्ट क्लास विद्यार्थीनेज प्रवेश मड़तो तेमनू शरीर गोरू, स्वस्त अने सुडोड हतो चहरो हस्मुख हो हतो देखावूमा आकर्शकता आ तेमनू बाहियर रूप हतो अंतर्णू रूप तो एना थी पण वदारे आकर्शक हतो काम करवानी निष्ठा, शुद्द चारित्र अनि द्रड संकल्प थी एमना अंतर्णू रूप दीपी उठतू हतो ए समय गांधी जीनी आजादीनी चडवडनो समय हतो आखा भारत देशमा आजादीना आंदोलनोनो माहोल हतो गांधी बापुनी हाकल थी अंग्रेजी शिक्षणनो बहिशकार कर्यो अमदावाद आव्या अने देश भक्ति थी प्रेराईने गुजरात विद्यापिठ मा जोड़ाया आसूद मल गिधवाणी गुजरात विद्यापिठ ना आचार्य आहता त्या आचार्य श्री गिधवाणीनो मार्ग दर्शन मढ्यू अर्थ शास्तर विषय साथे स्नातक थाया बनता बनता वाड़ जने पालडी पासेना पोचरब गामना दलित वासमा गुजरात विद्यापीठे शरू करेली रात्री शाड़ामा अध्यापन कार्य शरू कर्यू आश्रम्मा रोपीजी, पूनी बनावी जे 10-15 रुप्या कमाता हता तेमाथी पोतानु गुजरान जलावता हता आचार्य श्री गुद्वानीना टोमोरो नामना मासिकनु प्रुफजोवामा मदत करता रात्री वर्गोना अध्यापन कार्य ने लिदे दलिजन सेवाज तेमनों जिवन कार्य बनी गयू लुकोना मानस पर धर्मनी जडतानी जबरी पकड़ाती जे कोई आलोकोनी सेवानु कार्य करता तेने तिरसकारता अने बहिशकार करता इवा कप्रा समय मां परिक्षित लाल मजमुदारे सेवाने पोतानों जिवनमंत्र बनाव्यो हतो दलिक जन सेवाने पोतानों श्रेग अने प्रेई समझी मामा सहे फड़के पासे थी सेवानी दिख्षा लिदी पुज्य मोटा मामा साइफ फड़के अने ठककर बापा साथे अंतियज सेवा मंदर मां एमने सह मंत्री तरीके काम कर्यू परिक्षित लाल कर्मयोगी हता राद दिवसनी परवा कर्या वगर सतत गामणा खूंदता रहता प्रवासे थी थाकीने आव्या होई तो पन बाड़कोंने नवड़ावता कपडाने साबु घसता शिखवता शाक समारता चोखाने मोर देता अने गीतो गवडावी आनन्दापता बाड़कोंने मानी ममता थी जमारता आयमनो मन गमतु काम हतू हरी जन सेवक संगना तेव स्थापक सब्य हता पचिती तेना मंत्री अने प्रमुख बन्या हता तेमने नवा चात्रा वासो अने रचनात्मक प्रवृत्यों शरू करावी हती तेमने गांधी वापुनी अस प्रुष्यता निवारणनी जुंबेस पन आगड धपावी हती लोको दूर दूर थी एमने मलवा आवता तेमना प्रश्णोंने एक चित्ते शान्ती थी सांबडता हता तेवो दलित बाड़कोंनो शाडा प्रवेश बसमा बैस्वा देवा माटेनो सत्याग्रा मंदेर प्रवेश शिक्षितोंने टकावारी मुझब नोकर्यो अपाववी वगेरी प्रश्णों मा आठे पहोर तड़को छाइडो जोया वगर ने थाकनी परवा कर्यावीना तन मन अने धन्थी मदद करता जियां एई लोको ने अन्याई थतो त्यारे एमनो रुदै द्रवी उठतु आवी सेवाने लिदे परिक्षित लाल मजमुदार ने सव कोई ओड़कता हता उनाणाना दोंदकता तापमा एक दिवसे चालता जता हता खुब तरसलागी हती सुरज जिल्लामा सार्वजनिक परवेथी एमने प्यालामा फानी पिदू कोई अबूदे तेमने गाले तमाचो मार्यो दवाखानामा सार्वाल लिवी पड़ी तेम छता तेमने पिला मानसना विरुदमा एक शब्द पन उचार्यो नहतो ती दिवस्ती परिक्षित लाले जाने आज इवन दलित जन सेवानी दिक्षाली दी त्यार पची दलितना वकिल बनीने गुजरात माज नहीं पन आखा भरत देशमा थी अस प्रुष्यता दूर करवाने सफाई कामदारोंना माथ्य थी नरकना डब्बा हटाव वा बेख लिदो परिक्षित लाले आजादीनी चडवड मा अधना लडवईया तरीके नाकपूर जंडा सत्याग्र 1923, सविनै कानुन बंग 1930 तता हिंद छोडो आंदोलन 1922 इसमा सक्रिय भाग लिदो अने कारावास भोगियो एमनी दलिजन सेवा अने राष्ट्र भक्ती जोईने गांदी बापू ये कहियो हतु के परिक्षित लाल मानस नती पन देव छे जो परिक्षित लाल जेवा थोड़ा सेवकों मने मड़्या होत तो अस्प्रुष्यतानी जड भारत माथी धने वहली निकडी जात एमना सवैमा आखो आश्रम एक परिवार जेवो हतु आश्रम मा स्त्रियो प्रत्य तेमनु रुदैक करोणा सबर रहतु सवने पिता जेवो प्रेम आपता तेवो बहनोंना आसु सहन करी शक्ता नो हता आश्रम मा तेमना वड़िल पणा नीचे पुझ्य बभू माशी पुझ्य अमीना बेन पुझ्य आई लक्ष्मी बेन खरे पुझ्य विम्णा बेन पटेल जेवी बहनों हती गम्मे ते व्यक्ती गम्मे त्यारे तेमनी पासे नहीं संकोच पहुची पोतानी मुश्कली रजु करी शक्ती हती बहनोंना किस्सामा लगीरेई शे शररम राख्यावीना गम्मे तेवी व्यक्ती पासे थी खुलासों मागता દરેકને મદદ કરી સાચુ માર્ગ દર્શન આપતા विद्यार्थीनी PTC पास करे के तुरन तेने नौकरी मड़े तिवा निष्ठा बर्या प्रयत्नो करता चारे बाजु एमनी इवीचाप हाती कि एक फोन मात्र थी छोकरियोंने नौकरी मड़ी जती गामडा मां कोई छोकरियोंने तकलिफ पड़ती तो ते पोते गाममा पहुँची जता औने तकलिफ दूर करवाना प्रयत्न करता परिक्षित लाले आ जीवन सफाई कामदारों औने दलित लोकोंनी सेवा मां पोतानू समगर जीवन समर्पित कर्यु हतो आ अखंड सेवाना व्रत धारी आजीवन व्रह्मचारी रहया एमनी महामुली समात सेवानी कदर रुपे बारत सरकारे इस्वीशन ओगणी सो ओगण साथ मां तेमने पदमश्रीनो इलकाब आपयो हतो आ सेवा मुर्तिये 12 मी सप्टेमबर 1965 ना रोज आपनी वच्चे थी चीर विदाय लिदी परन्तु एमना जीवनकार्यानी सुवास आजे सर्वत्र महकी रही शे